जैसे जैसे चुनाबी साल आगे बढ़ रहा हैं वो वैसे वैसे राजितिक पार्टिया एक दूसरी खिलाब तल्ख बयानबाजी करते रज़र आ रहे हैं इन सब के बीच कॉंग्रेस ने मोधी सरकार पर तीखा हमला किया है कॉंग्रेस परवक्ता की माने तो मोधी सरकार अपनी नाकामी और हार चिपारी के लिए धर्म का सहारा ले रही है लेकिन इससे कुछ भी फायदा नहीं होने वाला है सुनिए कॉंग्रेस परवक्ता ने और क्या क्या कहा है नमश्खर हिंदी की पुरानी कहवत है कि डूपते को तिनके का सहारा भाजपा ने आज से फिर से एक बार अपनी पुरानी और बासी रणनीती का प्रयोग किया है कि जनता के गुस्से जिस परकार जनता ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है जवाब दही और जिम्मेदारी से मूँ फेरा जाए उस से बचने के लिए फिर से आज एक बार धरम का सहारा और दुश परचार का सहारा लेकर इस देश की जनता को गुम्रा करने का प्रयतन किया है भाजपा को एहसास हो जाना चाहिए कि अब जनता उनकी जुम्मलो वली राजनीती में विश्वास नहीं करती उनके दुश परचार में विश्वास नहीं करती अब जनता जान गई है जूट के पाउं नहीं होते और सत्य तत्यों पे टिका हुआ है आज उत्सा में भाजपा के परवक्ताओं ने अपने ही पहर पे कुलाडी मार ली है श्री राहुल गांधी पे वार करने के चक्कर में अपने आपको बेनिकाब कर दिया है अब कैसे भाजपा विकी लीक्स के आधार पे शीर राहुल गांधी पे प्रशन उठाने से पहले जो माननिय वितमंत्री शीरी अरुन जेटली ने विकी लीक्स को 2005 में खुलासा किया था कि भाजपा धर्म का सिरफ वोट बटोरने के लिए परियोग करती है इंग्लिश में कहा कि हिंदू नैशनलिजम इस अ क्लासिक ऑपरचुनिटी एन टूल फॉर ऑपरचुनिजम शीरी अरुन जेटली ने कहा कि शीरी नरेंदर मोधी एक पोलराइजिंग परसनेलिटी हैं पह पहले अपने ही मंत्री श्री अरुन जेटली पे जवाब दे सफाई दे जैसा के उन्हें एक केबल दिखाई आप सभी लोगों को उससे पहले की एक केबल हमारे पास है दो हजार पांच की केबल नंबर तीन दो दो साथ नौ इमबैसी न्यू डेली क्लासिफाइड बाइ चार्ज रॉबर्ट ओ बलेक फॉर रीजन नंबर सो इन सो मीटिंग विश्री अरुन जेटली आपके सबके लिए पढ़ भी देता हूं 5th October 2005 Jaitli argued that Hindu nationalism will always be a talking point for the BJP he characterized this as an opportunistic issue के हिंदू राष्ट्रवाद भाजपा के लिए एक मौका परस्ती का विश्य है In India's Northeast for instance, Hindutva plays well because of public anxiety about illegal migration of Muslims from Bangladesh With the recent improvement of Indo-Pak relations he added Hindu nationalism is now less resonant in New Delhi but that could change with another cross-border terrorist attack for instance on the Indian Parliament माननी ये श्री अरुन जेटली और कहते हैं Jaitli agreed with charges point that Modi was a polarizing personality तो श्री अरुन जेटली जी ने WikiLeaks में 2005 में ये माना के भाजपा धर्म को केवल एक राजनितिक छड़ी बनाके उसका दुरुपयोग करती है भाजपा के लिए हिंदू राष्ट्रिवाद सिरफ एक वोट बटोरने का तरीका है और तीसरा इस देश के प्रधान मंत्री श्री नरिंदर मोदी उनोंने अमरीकियों के सामने ये स्विकार किया कि उनकी एक polarizing personality है तो भाजपा के परवक्ता श्री राहुल गांदी से प्रशन पूछने से पहले श्री अरुन जेटली ने जो विकी लिक्स पे खुलासा किया है उस पे पहले जवाब दें और फिर कॉंग्रिस की तरफ उंगली उठाएं पर ये सब क्यों हो रहा है जब जब देश किसी समस्या से गुजरता है जनता के प्रशन बढ़ने शुरू हो जाते हैं और मोदी जी को मुँँ छुपाना पड़ता है तो वो श्री राहुल गांदी पे सवाल खड़े कर देते हैं आज फिर से एक बार बैंकों में पैसा नहीं दलत पे अत्याचार बढ़ रहे हैं रिफैल घोटाले, नीरव मोदी घोटाले और मेहुल भाई घोटाले पे सरकार चुपी बनाए बैटी है जैशा और प्यूश गोएल की संपत्ती में 16,000 प्रतिशद और 3,000 प्रतिशद की वृद्धी हो गई है उस बात पे जवाब और जिम्मेदारी से भागने के लिए भाजपा ने आज फिर से एक बार श्री राहुल गांधी पे सवाल खड़े करती है पर भाजपा ने जैसा के मैंने पहले कहा ये उचित होगा अगर विक्की लीक श्री राहुल गांधी पे लागू होती है तो उससे पहले विकी लीग श्री अरुन जेटली पे लागू होती है, जिसने भाजपा की जब से स्थापना हुई है, धरम को एक राजनीतिक छड़ी बनाने का जो पैंतरा है, उसको आज उस पे पड़दाफास किया और देश के सामने रखा. दूसरा विश्य जो फिर से भाजपा ने उठाया, वो है जो कनाटक में होने वाले चुनाओ, उसको लेके जो टिकेट्स कॉंग्रेस पार्टी ने दी हैं, उस पे उठाया. मोदी भक्ती में मगन कुछ भक्त चैनलों ने इस खबर को बहुत हवा दी और बढ़ा चला के चलाया, कि भारतिय राश्ट्रे कॉंग्रेस ने मेहुल चौक्सी के वकील को टिकेट दे दी, और ये आप इसी बात पे एक कोई गुनाह कर दिया. हाला कि उन वकील ने ये साफ किया है, उनका मेहुल चौक्सी से कुछ लेना देना नहीं, एक वकील के नाते उन्होंने उसका केस कभी किया होगा और बहुत पहले किया है, जो कोई जुर्म नहीं. पर क्यूंकि अब भाजपा ने फिर से एक बार अपने पेर पे कुलहाडी मार दिये प्रशन उठाके, भारतिय राष्ट्य कॉंग्रिस अब तीन प्रशन पूछती है, संदर में, जिस पे कारवाई भी होनी चाहिए, और भाजपा को उत्तर भी देना पड़ेगा. अगर किसी आरोपी या गब्बन बाज का वकील होना आरोप है, तो भाजपा पहले अपने वित्त मंत्री, श्री अरुण जेटली, विदेश मंत्री, श्रीमती सुष्मा सोराज, राजिस्थान की मुख मंत्री, श्रीमती वसुंदरा राजे से इस्तीफा मांगे और उन पे कारवाई करें, क्या ये सच नहीं, जब छोटा मोदी नंबर दो, नीरव मोदी और मानिनिय परधान मंत्री के भाई, मेहुल भाई, इस देश को लूट रहे थे, इस देश से भागने की तेयारी कर रहे थे, और जब इस देश से भाग गए, तब श्री अरुण जेटली की बेटी, नीरव मोदी की कंपनियों की वकील थी, किसी का वकील होना गलत नहीं है, पर वो इस देश के वित मंत्री है, श्री अरुण जेटली का ये करतव्य था, कि जिस कुरसी पे बैटे हैं, वो इस conflict of interest का खुलासा करते, और सरकार को बताते, और इस देश को बताते, कि ज देश की जनता के पैसे की सफाई कर रहा है, उनकी वकील मेरी बेटी है, जो ये नीजी हितों का टकराओ था, ये अरुण जेटली जी का करतव्य बनता था, कि उसका वो खुलासा करते, और देश के सामने बात रखते, पर नहीं किया।